हाँ जी दोस्तों, तो आज हम ये sabudani ka dosa बनाकर तैयार करेंगे, उसके साथ बनाएंगे ये mugfali ki chatni। तो सबसे पहले हम एक उबला हुआ आलू लेंगे और उसे अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करके इसे साइड कर देंगे और एक और लेंगे बाउल, उसमें डालेंगे थोड़ी दरदरी पिसी हुई मूंगफली, उसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे साइड रख देंगे। साइड करने के बाद दो घंटे भीगा हुआ हम साबूदाना लेंगे और इसे मिक्सी के बाउल में डाल लेंगे। मिक्सी बाउल में डालने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसका अच्छे से बैटर तैयार कर लेंगे। ये लीजिए, हमारा बैटर तैयार हो चुका है। अब इसे हम हमारे कसे हुए आलू में डालेंगे और इसे डालने के बाद हम डालेंगे इसमें एक टीस्पून काली मिर्च और एक ही टीस्पून सेंधा नमक और बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसमें डालेंगे हम दो चम्मच दही। क्योंकि ये व्रत के लिए बन रहा है तो इसमें और हम ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करेंगे। अगर आप सिंपल नाश्ते के लिए बनाओगे तो इसमें मसाले और डाल सकते हो। और इन्हें मिलाने के बाद हम इसमें आवश्यकता अनुसार थोड़ा सा और पानी डाल देंगे और पानी डालने के बाद इसे हम थोड़ी देर और मिक्स कर देंगे चलाते हुए। ये लीजिए, हमारा बैटर तैयार हो चुका है। तो अब हम गैस पर एक पैन चढ़ा देंगे। पैन चढ़ाने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच घी, आप चाहो तो ऑयल भी डाल सकते हो। और फिर हम एक चमचा भरकर इस पर बैटर फैला देंगे। याद रखना है, जब हम बैटर डालें तो बिल्कुल हमारी गैस का फ्लेम स्लो होना चाहिए। और जब बैटर डालने के बाद हम इसे थोड़ा मीडियम कर देंगे और इसे अच्छे से डोसे की तरह फैला देंगे और दो से तीन मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। ये लीजिए, हमारा पककर तैयार हो चुका है। और अब इसे हम बहुत ही अच्छे तरीके से पलट देंगे और पलटने के बाद दो तीन मिनट के लिए पकने देंगे। ये देखिए, अब मैं आपको दूसरी तरफ से पलट कर दिखा देती हूँ। ये देखिए, अच्छे से पक चुका है। और इसी तरह सेक कर हम और डोसे भी तैयार कर लेंगे। तो चलिए अब मैं आपको चटनी बनाना सिखाती हूँ। तो सबसे पहले लेंगे हम एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल डालने के बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा। अगर आप व्रत में जीरा नहीं खाते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद डालेंगे इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च कटी हुई और इसे थोड़ी देर ऐसे ही भून लेंगे। इन्हें भुन जाने के बाद इसके बाद डालेंगे हरा धनिया और हमने जो भिगोकर मूंगफली रखी थी उसका बैटर डाल देंगे। और उसके बाद हम इसमें सेंधा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और इन्हें अच्छे से मिक्स कर कर चलाते हुए चार से पाँच मिनट में ये चटनी बनकर तैयार हो जाएगी। हमें इसे चलाते रहना है।
ज़्यादा देर इसे हमें गैस पर नहीं रखना है। और ये लीजिए, हमारी चटनी भी बनकर तैयार हो चुकी है। हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़।